हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार, jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए आज हम बात करते हैं मकर राशि और मई महीने के उपाय। हम मई महीने में मकर राशि के जितने भी संसार के जातक हैं, क्या विशेष उपाय करें। देखो दर्शकों, छोटे छोटे थोड़े थोड़े उपाय करने से कहीं ना कहीं जीवन में बड़ा परिवर्तन आता है, जीवन में बड़े लाभ की प्राप्ति होती है। हम ज्योतिष के बहुत सारे तत्वों को, ज्ञान को समझ सकते हैं, ज्योतिष के बहुत सारे गूढ़ रहस्यों को समझ सकते हैं, लेकिन समझने के साथ साथ उपाय एक बहुत बड़ी शक्ति होती है, एक बहुत बड़ी ताकत होती है, जिसके माध्यम से हम अपने जीवन में बड़ा परिवर्तन कर सकते हैं। अब देखिएगा, सबसे पहले तो वो लोग समझ लें जिनकी मकर राशि है। आपकी बहुत बुलंद बड़ी राशि है, बहुत अच्छे हृदय के आप लोग हैं, लेकिन कई बार बहुत छोटी-छोटी सफलताएं आपसे मीलों दूर चली जाती हैं। जीवन में संघर्ष करना, जीवन का संघर्षपन कभी आपसे छूटता नहीं है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आप अपने हिम्मत के माध्यम से, अपने बल के माध्यम से अपने रास्ते निकाल लेते हो। उन्हीं रास्तों में एक रास्ता होता है ज्योतिष। ज्योतिष एक प्रकाश का कार्य करता है। जैसे अंधेरे में कोई हमें टॉर्च दिखा दे, ऐसे ही ज्योतिष एक कार्य होता है। हम ज्योतिषीय उपाय के माध्यम से नाना भांति की जीवन में सुख संपदाएं प्राप्त कर सकते हैं। आप सबसे पहले ये जान लें कि आपकी मकर राशि है, तो मकर राशि के लिए आप अपनी जन्म पत्रिका जब यदि देखते हैं, उसमें जो लगन चार्ट होता है, बेसिक चार्ट होता है, उसमें हम ये देखें कि चंद्रमा जो है वो 10 नंबर के साथ बैठे हुए हैं। अगर चंद्रमा 10 नंबर के साथ, 10 नंबर के साथ हैं तो आपकी मकर राशि है। या वो लोग ये उपाय करेंगे आज वाले जो हम बताएंगे, जिनके पुकारते नाम से मकर राशि बनती है। तो मकर राशि वाले जातक ये इस तरह से भी उपाय कर सकते हैं जिनका बोलता नाम है या जिनके जन्म की राशि मकर है, वो भी जातक उपाय कर सकते हैं। दूसरी बात, मकर राशि का संबंध शनि से है। शनि मकर राशि के स्वामी हैं और शनि का जो रंग होता है नीला श्याम वर्णी होता है। शनि की दृष्टि यदि किसी व्यक्ति के ऊपर पड़ जाए और वो भी कहीं ना कहीं अशुभता के रूप में आ जाए, तो निश्चित तौर से जानिएगा कि व्यक्ति के जीवन की कहानी उल्टी हो जाती है। यानी कि जैसे सांप सीढ़ी का खेल होता है कि आपने गोटी गोटी करके 99 पे पहुंचते हैं और सांप डस लेता है, फिर नीचे आ जाते हैं। ऐसे ही आपके जीवन का सुख लाभ सब छिन जाता है। अगर कहीं ना कहीं आपके जीवन में जब उल्टे दिन आते हैं तो सारे कार्य उल्टे होने लगते हैं। इसलिए मैंने अपने मंतव्य के हिसाब से हर महीने के कुछ न कुछ सुगम सरल उपाय बताने का एक प्रयत्न पिछले कई वर्षों से आपके संग करता आ रहा हूँ। आप इन उपायों को करते जाएं, करते जाएं। ये मत सोचें लाभ मिलता नहीं मिलता। अच्छे काम में कभी कुछ सोचना निगेटिव नहीं चाहिए। आप करते रहें, आपको लाभ ज़रूर मिलेगा। अब मैं आपको उपाय बताऊंगा और कॉमन से उपाय बताऊंगा मई महीने में हमें क्या करना चाहिए। आपकी जन्म पत्रिका के शनि भी इससे प्रभावित होंगे। आपकी हथेली में होता है एक मध्य में, मध्यमा उंगली के नीचे की तरफ होता है शनि पर्वत, सैटर्न माउंट, इसके ऊपर भी खासा प्रभाव आएगा। आपकी हथेली में होती है एक भाग्य रेखा, भाग्य रेखा के ऊपर भी बहुत अच्छा प्रभाव आएगा। तो आइए अब जानते हैं उपाय। शनिवार की प्रातःकाल किसी भी निकटतम पीपल के पास जाएं और थोड़ा मीठा जल बना करके ले जाएं। मीठा जल पीपल की मूल में चढ़ाएं और सात बार ओम शम शनिश्चराय नमः बोलें। ऐसा हम तीन शनिवार या ऐसा हम चार शनिवार यदि मई महीने में करते हैं, मई माह में करते हैं, तो हमें इसके विशेष लाभ की प्राप्ति अवश्य होगी। दिन में, दिन के बारह बजे के आसपास ग्यारह बार एक दो मिनट के लिए कहीं बैठ जाएं। ठीक दिन के बारह बजे ग्यारह बार ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जप करें। इससे भी हमें विशेष फल की प्राप्ति होगी। और शनिवार के दिन काली सरसों, काली सरसों और थोड़ा उसमें बाजरा मिक्स करके हम पक्षियों को डालें या चींटियों को डालें, तीन शनिवार या चार शनिवार, इससे भी हमें बहुत अच्छे फल की प्राप्ति होगी। एक लास्ट उपाय और मेरे दर्शक सुन लीजिएगा, जो मैं अक्सर आपको बताता ही रहता हूँ। इन उपायों में बड़ी ताकत होती है, आपको लगते ज़रूर है ये साधारण से, लेकिन ये उपाय जब आप करते हैं तो कहीं ना कहीं जीवन के अंदर बड़ा परिवर्तन आता है। सिर्फ एक शनिवार ये उपाय करना है, मैंने पहले भी आपसे करवाया है। रबड़ का जूता, रबड़ की चप्पल किसी भी गरीब व्यक्ति को दीजिए, किसी भी ज़रूरतमंद को दीजिए, और देना है शनिवार दिन में केवल एक बार आपको ऐसा करना है। जैसे जैसे आप ये मतलब हर महीने के उपाय अपनी मकर राशि से संबंधित आप करते जाएंगे तो देख लेना आपके जीवन में एक बड़ा परिवर्तन आएगा।
आपको ये उपाय करने चाहिए। और यदि कई बार आपको लगता है कि ये उपाय मेरे बच्चे की मकर राशि है, मैं उनके लिए कर लूँ, तो आप कर सकती हैं, कर सकते हैं। किसी तरह का कोई डर नहीं है, कोई भय नहीं है। चार उपाय, रबड़ का जूता चप्पल, चींटियों को शक्कर और शक्कर मिला लें, या जो मैंने चींटियों को बताया है बाजरा और काली सरसों, पीपल देवता पर मीठा जल मैंने आपको बताया है, और दिन के ठीक 12 बजे 11 बार ओम शम शनिश्चराय नमः इस मूल मंत्र का जप करना, सिर्फ 11 बार। इतने से ही आपकी राशि के ऊपर दिव्यता का प्रभाव आएगा। जून के क्या विशेष उपाय करेंगे, जुलाई के क्या विशेष उपाय करेंगे, वो उपाय भी हम आपको बताते जाएंगे। आप इन उपायों को ज़रूर कीजिएगा। हमें पूर्ण विश्वास है एक ना एक दिन प्रकाश का दीप आपके जीवन में अवश्य आलोकित होगा। आप करें, आपको लाभ ज़रूर मिलेगा। दूसरी बात दर्शकों, एक चीज़ और ध्यान रखें, अगर पूर्ण अध्ययन आपको चाहिए कि पूर्ण समस्याएं जीवन में तैर रही हैं, आ रही हैं, इनको कैसे हम दूर करें, देखो उसके लिए या तो अपनी जन्म पत्रिका किसी को दिखाई जाए, तब हमें पूर्णता की प्राप्ति होती है, अच्छे लाभ मिलते हैं, अच्छे उपाय पता लगते हैं। या अगर जन्म पत्रिका नहीं है, डेट ऑफ बर्थ नहीं है, तो अपने हाथ की रेखाओं को दिखाकर भी हम अपनी बहुत सारी समस्याओं से दूर आ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का जो मैंने विशेष उपाय आपको बताए हैं, मकर राशि वाले जातकों को ये उपाय कहीं ना कहीं लाभान्वित ज़रूर करेंगे। एक संदेश, यदि आप हमसे मिलना चाहते हैं, चाहे व्यक्तिगत तौर पर मिलना चाहते हैं या कैसे भी आप मिलना चाहते हैं, उसके लिए आप हमें फ़ोन करके अपॉइंटमेंट अपनी फ़िक्स कर सकते हैं। और जो लोग इंडिया से दूर रहते हैं, दूर दराज आप लोग रहते हैं, इंडिया में रहते हैं या आउट ऑफ इंडिया रहते हैं, आपके लिए आकर के मिल पाना संभव नहीं है, तो ऐसी अवस्था में आप लोग कॉल अपॉइंटमेंट लेकर के मिलने की व्यवस्था बना सकते हैं, या केवल फ़ोन के माध्यम से भी अपनी समस्याओं का आप लोग कहीं ना कहीं निदान पा सकते हैं। और चलते चलते आपसे ये कहना चाहेंगे, यदि आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब ना किया हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आने वाले समय में हम बहुत सारी जानकारियाँ जो आपकी समस्याओं को दूर करेंगी वो देने वाले हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
ज़िंदगी के इस प्रवाह में तमाम लोग डिप्रेशन के इस हालात से गुजर रहे हैं। सफलता असफलता अपनी जगह की बात है, लेकिन पता नहीं किन कितने सारे लोगों को इन्होंने डिप्रेशन से उबारा है, नया मोटिवेशन दिया है काम का। इनका जो एक अनुभव था कि एक मेरी बातें इनसे लगातार कभी कभार हो जाया करती हैं। एक दिन मेरी बात हो रही थी, अचानक इन्होंने प्रश्न किया कि क्या आपके यहाँ कौवे आ रहे हैं? मैं बहुत तेज चौंका। करीब चार पाँच दिनों से कौवों का झुंड मेरे घर पे मंडरा रहा था, तो मैं यही सोचने परेशान था ये शुभ है अशुभ है क्या चीज़ है। तो मैं इनसे मैंने प्रश्न किया कि क्या मैंने आपको बताया कि मेरे घर में कौवे आ रहे हैं? कहने नहीं, मुझको दिखाई पड़ रहा है। तो कुछ तो अलौकिक है इनमें। दूसरा क्या है जो इनका उद्देश्य है, जब महाकुंभ में आए थे मेरी इनसे वार्ता हुई तो मैंने इनका उद्देश्य जानना चाहा कि किस उद्देश्य के लिए आप काम कर रहे हैं। तो जो उद्देश्य उन्होंने मुझको बताया, मैं मन से इनके उद्देश्य के साथ जुड़ गया। इनके साथ तो जुड़ा था ही, अब इनके उद्देश्य के साथ भी हूँ मैं।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।